कैलाशपति जी का आशीर्वाद तो संगठन के कार्य में भी मुझे मिला और वे गुजरात के गवर्नर थे, उसके कारण भी मिला। गुजरात के विकास के लिए उनके मार्गदर्शन का मैं हमेशा आभारी रहूंगा। साथियों, आपके इस उत्साह और समर्थन का परिणाम है कि छह चरणों के बाद विरोधी दलों की हालत पस्त है और उनके नेताओं का गुस्सा सातवें आसमान पर है। इसलिए ही मोदी को गाली देने का एक कंपटीशन बड़ा तेज हो गया है। अभी जब मैं आ रहा था तो सुशील जी का भाषण सुनाई दे रहा था, वो सारी सूची बता रहे थे कैसी कैसी गालियां ये निकाल के ले आए हैं। दोस्तों, आपका प्यार, आपके आशीर्वाद, आपका उत्साह, आपका जोश, ये सब कुछ मेरे सर आंखों पर। अब आप इजाजत दे हैं, आप इजाजत दे तो मैं बोलना शुरू करूं। मैं बोलूं क्या? मैं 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 अपनी बात बताऊं क्या? आपका उत्साह, आपका प्यार, यही तो मेरी ताकत है दोस्तों। लेकिन जो काम के लिए मुझे बुलाया है वो भी तो करना पड़ेगा ना। तो बोलना शुरू करो, आपका प्यार बना रहेगा। ये जुस्सा उन्नीस को भी चलाना है, चलेगा? भाइयों बहनों, वो जीत तो सकते नहीं, गाली देकर ही अपने मन की भड़ास निकाल रहे हैं। साथियों, ये केंद्र में मजबूर और कमजोर खिचड़ी सरकार बनाने के चक्कर में थे। सोच रहे थे कि कमजोर सरकार आई तो फिर इन्हें सरकार को ब्लैकमेल करके जनता को लूटने का लाइसेंस मिल जाएगा। लेकिन आपके इस चौकीदार ने इनके मंसूबों पर पानी फेर दिया है। दस दिन के बाद तेईस मई के नतीजे तय है। क्या नतीजा आने वाला है? क्या नतीजा आने वाला है? फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, नतीजे तय है। लेकिन एक बात याद रखिए, बिहार में, पूरे हिंदुस्तान में जहां भी चुनाव बाकी है, उन सब के लिए मैं कहना चाहता हूं, विजय निश्चित है, लेकिन ये हम याद रखें, बचपन में हमें सिखाया गया है, बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है, बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है। इसलिए आपको भी उन्नीस मई को घर से निकलना है और देश में एक मजबूत सरकार बनाने के लिए वोट देना है और इस विजय को अधिक भव्य बनाना ये हमारा सपना है। साथियों, ये चुनाव सिर्फ ये तय करने के लिए नहीं है कि कौन सा दल या गठबंधन जीतेगा, बल्कि चुनाव तय करेगा कि आने वाले वर्षों में भारत कितनी तेजी से विकास करेगा।
ये चुनाव इक्कीसवीं सदी के हमारे बच्चों का भविष्य तय करेगा। लेकिन आप मुझे बताइए, ये महामिलावट वाले भारत के विकास की बात कभी भी करते हैं क्या? ये भारत के विकास की बात करते हैं क्या? भारत के विकास की चर्चा करते हैं क्या? भारत के विकास का उनका एजेंडा बताते हैं क्या? ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपना हित करना जानते हैं, गरीबों का नहीं। इन लोगों ने समझ लिया है कि कुछ जातियां उनकी गुलाम है, जैसे कहेंगे उस जाति के लोग वैसा ही करेंगे। ये लोग बोल रहे हैं कि जब देश की बात आती है तो हम सब पहले भारतीय होते हैं और बाद में कुछ और होते हैं। भाइयों और बहनों, ये वो लोग हैं जिन्होंने दशकों तक गरीबों के नाम पर वोट बटोरे, बड़े बड़े पद हासिल किए, लेकिन जब काम करने की बारी आई तो सबसे पहले उन्होंने गरीबों को भूलने का ही काम किया। ये लोग भी गरीबी से निकले थे, लेकिन इन लोगों ने आज हजारों करोड़ों की संपत्ति खड़ी कर ली है। राजनीति में कब से इतनी तनख्वाह मिलने लगी कि अरबों खरबों का मालिक हो जाए। भाइयों और बहनों, इन लोगों ने आपसे लूटकर अपने लिए बड़े बड़े बंगले बनाए, लाखों की गाड़ियां खरीदी है, जबकि आपका ये सेवक गुजरात में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहा और पांच साल से देश का प्रधानमंत्री है, लेकिन एक पल के लिए भी न मैंने मैं अपने लिए जिया हूं और न ही अपने रिश्तेदारों के लिए मैंने अपना समय बिताया है। मेरे लिए तो आप ही मेरा परिवार है।
एक सौ तीस करोड़ हिंदुस्तानी, यही मेरा परिवार है। इन्हीं के लिए जीता हूं, इन्हीं के लिए जीऊंगा। साथियों, ईमानदारी की इस ताकत ने, गरीबी के जीवन ने मुझे वो ताकत दी कि मैं गरीबों के लिए इतना कुछ कर पाया। हमारी सरकार का, हमारी सरकार की हर योजना के केंद्र में गांव और गरीब रहे हैं। आजादी के बाद हमारी पहली ऐसी सरकार है जिसने गांवों के बारे में इतना सोचा है, इतना काम किया है। हम देश के हर गांव तक सड़क पहुंचाने के लक्ष्य पर काम कर रहे हैं। गांव में रहने वाली माताओं बहनों के लिए करोड़ों शौचालय बनाकर हमने उनकी पीड़ा कम की है। गांव में रहने वाले गरीब बहनों को हमने मुफ्त गैस कनेक्शन दिया है। गांव में रहने वाले हर गरीब के पास अपनी पक्की छत हो, इस पर भी हमारी सरकार काम कर रही है। ये आप लोग इतना प्यार करते हो और वो लोग परेशान हो जाते हैं। गांव में रहने वाले हर व्यक्ति के पास अपना बैंक खाता हो, इसकी कोशिश हमने जनधन योजना के माध्यम से की है। अब तक डाकघरों को बैंक में बदलकर हर गांव तक बैंक ले जाने का काम भी किया जा रहा है।
गांव में रहने वाले दूर दराज इलाकों के बच्चों को ही ध्यान में रखकर हम मिशन इंद्रधनुष चला रहे हैं। साथियों, दशकों से गरीब पैसे के अभाव के बिना इलाज से ही तड़पता रहा। इलाज के लिए घर बार तक बिक जाता था, लेकिन ये महामिलावटी आपको झूठे नारे ही देते रहे। आपके इस सेवक ने इलाज की आपकी चिंता को समझा और इसी वजह से आज आयुष्मान भारत आपके सामने है। आज गरीब से गरीब का भी अच्छे अस्पताल में मुफ्त इलाज संभव हो पाया है। भाई और बहनों, पिछले पांच साल में जितना भाजपा एन डी ए की सरकार ने गरीबों के लिए किया है, उतना पहले कभी नहीं हुआ। इसलिए जब आज गरीब मोदी मोदी करता है, मोदी को आशीर्वाद देता, तो इनका पारा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। भाई और बहनों, Congress हो या आर जे डी, इनकी सोच में ही खोट है। ये इक्कीसवीं सदी के भारत को नहीं समझ सकते। ये बिहार को, देश को अंधेरे में ही रखना चाहते हैं। इनकी इसी कोशिश के बीच एन डी ए का प्रयास घर घर को रोशन करने का है। अभी कुछ दिन पहले ही यहां Buxar में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए एक बहुत बड़े पावर प्लांट के शिलान्यास का मुझे अवसर मिला था। साथियों, विकास के ये काम तभी हो सकते हैं जब देश सुरक्षित हो, लेकिन इन महामिलावटी लोगों को न देश की सुरक्षा की चिंता है और न ही इनको कोई नीति है। इसी वजह से दो हज़ार चौदह से पहले पूरे देश में आतंकी विनाश लीला चलती रही। साथियों, एन डी ए की सरकार ने अपनी एजेंसियों को, अपने सपूतों को हमने खुली छूट दे दी, जिसके कारण आज देश के भीतर भी सफाई हो रही है और सीमा के उस पार भी सफाई हो रही है। ये नया हिंदुस्तान है। ये आतंकियों को घर में घुस करके मारता है। मारना चाहिए कि नहीं मारना चाहिए? हिम्मत के साथ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? पूरी ताकत से करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? इस देश में से आतंकवाद खत्म होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ये निर्दोषों को मारने वाली दुनिया समाप्त होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? साथियों, एक तरफ हम आतंकियों और नक्सलियों के खिलाफ सफाई अभियान में जुटे हैं, वहीं दूसरी तरफ महामिलावट वाले उनको बचाने में लगे हैं। ये लोग भारत के टुकड़े टुकड़े करने की इच्छा रखने वालों को, पत्थरबाजों को, उनके समर्थकों को, नक्सलियों के समर्थकों को खुला लाइसेंस देना चाहते हैं। ये महामिलावटी देश की अखंडता और सुरक्षा को दांव पर लगाने निकले हैं। इन्हें रोकना हम सभी का कर्तव्य है। साथियों, सबका साथ सबका विकास, ये हमारा मंत्र है और सबको सुरक्षा सबको सम्मान, ये हमारा प्रण है। इसी लक्ष्य पर चलते हुए एन डी ए ने हर वर्ग, हर क्षेत्र के विकास के लिए काम किया है। किसी भी वर्ग के हितों से छेड़छाड़ किए बिना सामान्य वर्ग के गरीब परिवारों को दस प्रतिशत आरक्षण का इसी सोच का परिणाम निकला है।
ओ बी सी कमीशन को संवैधानिक दर्जा देना भी सामाजिक न्याय को सशक्त करने वाला है। भाइयों और बहनों, किसानों के बैंक खाते में सीधा पैसे जमा होने शुरू हो चुके हैं और अब तेईस मई को जब चुनाव का नतीजा आएगा, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार जब मोदी सरकार बनेगी तो किसानों को, खेत मजदूर को, छोटे दुकानदार को, ऐसे लोगों को हर महीने पेंशन मिले, इसकी सुविधा, उसकी योजना भी बनाई जाएगी। इसी तरह हम व्यापारियों के लिए भी राष्ट्रीय व्यापारी आयोग और पचास लाख रुपए तक का बिना गारंटी का ऋण, दुकानदारों को पचास लाख रुपए तक बिना गारंटी का कर्ज, ये सुविधा भी फिर एक बार मोदी सरकार बनने के बाद हम शुरू करने वाले हैं। यहां मेगा फूड पार्क के लिए भी स्वीकृति दी जा चुकी है। इस पार्क के माध्यम से भी यहां रोजगार का निर्माण होगा और किसानों को अपनी उपज का उचित दाम मिलेगा। साथियों, इस क्षेत्र में भगवान राम और माता सीता के चरण पड़े हैं। आस्था की इस महत्वपूर्ण धरोहर को हमने युवाओं के रोजगार से जोड़ने का भी बीड़ा उठाया है। रामायण सर्किट से Buxar को जोड़ा गया है। इसके तहत यहां पर्यटकों और श्रद्धालुओं के लिए जरूरी सुविधाओं का निर्माण हो रहा है। इसी प्रकार महादेव घाट पर गंगा आरती को और दिव्य बनाने का प्रयास भी निरंतर चल रहा है। साथियों, भव्य और दिव्य भारत बनाने की यात्रा सशक्त हो, इसलिए आपका एक एक वोट एन डी ए को पड़ना चाहिए।
कमल के फूल उस पर और तीर के निशान पर या बंगले के निशान पर जो भी वोट पड़ेगा वो वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा। आप अपना बूथ मजबूत बनाएंगे, अपना बूथ मजबूत बनाएंगे, घर घर जाएंगे, मतदाताओं से मिलेंगे, वोटिंग के लिए समझाएंगे, ज्यादा से ज्यादा वोट करवाएंगे, इतनी गर्मी में भी वोट करवाएंगे, पूरी मेहनत करेंगे, शांति से मतदान करवाएंगे, कमल खिलाएंगे, तीर चलाएंगे, बंगला बनाएंगे, देश को महान बनाएंगे, देश को मजबूत बनाएंगे। भाइयों बहनों, भारत मजबूत बनाने के लिए आपका वोट, सबका वोट बहुत जरूरी है। मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की।